भोजपुर पुलिस ने बैंक लूट की घटना के उद्भेदन के लिए आमजनों से अपील की है। भोजपुर पुलिस द्वारा आमजनों से अपील किया गया है कि उक्त अभियुक्त की पहचान कराने में जो भी भोजपुर पुलिस की मदद करेगा, उसे पचास हजार रुपये इनाम स्वरूप दिया जाएगा। साथ ही जो भी मदद करने वाले की जानकारी होगी वह पूरी तरह से गुप्त रखी जाएगी। इसको लेकर भोजपुर एसपी प्रमोद कुमार यादव ने दो मोबाइल नंबर जारी किया है। उन्होंने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा कि मोबाइल नंबर पर संपर्क कर सूचना साझा की जा सकती है बैंक लुटेरों के बारे में तथा इस मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप के माध्यम से भी सूचना साझा की, की जा सकती है। पहले आप मोबाइल नंबर सुन लीजिए, nine four three one eight two two nine eight zero और दूसरा नंबर है six two zero seven nine two six seven zero six. आरा के नवादा थाना क्षेत्र स्थित कतिरा के Axis Bank Loot कांड में अभियुक्त की पहचान तथा कांड के उद्भेदन में मदद करने हेतु पचास हजार रुपये का इनाम राशि पुलिस के द्वारा घोषित किया गया है। बता दें कि 6 दिसंबर को कतिरा स्थित Axis Bank में लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, जिसमें करीब साढ़े सोलह लाख रुपए की राशि लुटेरों द्वारा लूट ली गई थी। इस घटना से संबंधित सीसीटीवी फुटेज के माध्यम से संदिग्धों का कुछ फोटो एवं वीडियो पुलिस को प्राप्त हुआ। उनमें से एक संदिग्ध का फोटो भी पुलिस के द्वारा जारी किया गया है। इस दौरान भोजपुर पुलिस ने आमजनों से अपील किया है कि जो भी अभियुक्त की पहचान कराने में भोजपुर पुलिस की मदद करेगा, उनकी जानकारी पूरी तरह से गुप्त रखी जाएगी तथा उसे इनाम स्वरूप जो पुलिस के द्वारा घोष, राशि घोषित की गई है पचास हजार रुपये की, वह पुरस्कार स्वरूप प्रदान भी किया जाएगा। पहचान और अन्य जानकारी बता, बताने हेतु भोजपुर पुलिस के द्वारा दो नंबर जारी किए गए हैं। मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप या कॉलिंग के माध्यम से सूचना साझा की जा सकती है। इसको लेकर भोजपुर एसपी ने यह भी प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से कहा है कि जो भी जानकारी इस संदर्भ में बताएंगे या उनकी लुटेरों की पहचान कराएंगे, उनकी जानकारी पूरी तरह से गुप्त रखी जाएगी और उन्हें इनाम स्वरूप भोजपुर पुलिस की ओर से पचास हजार रुपये भी दिया जाएगा। इसको लेकर भोजपुर पुलिस ने जो दो नंबर जारी किए हैं वह हमने पहले ही बता दिए हैं। और बता दें कि आपको 6 दिसंबर को नवादा थाना क्षेत्र के कतरा स्थित Axis Bank में बड़ी लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, जहां बैंक कर्मियों को बंधक बनाकर बैंक से करीब साढ़े सोलह लाख रुपए की लूट हुई थी। इसके बाद बैंक कर्मियों की गलत सूचना के कारण पुलिस लुटेरों को पकड़ने में कामयाब नहीं हो पाई थी। इस बैंक लूट की घटना के उद्भेदन के लिए पुलिस लगातार लगी हुई है। इस घटना की समीक्षा करने के लिए खुद शाहबाद डीआईजी नवीन चंद्र झा भी भोजपुर पुलिस के अधिकारियों के साथ बैठक किए थे। वह एक दिनों पूर्व आरा भी पहुंचे थे।
तो फिर से आपको बता दें कि भोजपुर पुलिस द्वारा इस बैंक लूट की घटना में उक्त अभियुक्तों की पहचान व कांड के उद्भेदन में मदद करने वालों के लिए भोजपुर पुलिस द्वारा पचास हजार रुपये की इनामी राशि घोषित की गई है। साथ ही यह भी बार बार कहा जा रहा है कि अभियुक्त की पहचान कराने में जो भी भोजपुर पुलिस की मदद करेगा उसकी जानकारी पूरी तरह से गुप्त रखी जाएगी। अगर आप बैंक लुटेरों के बारे में कुछ भी जानते हो तो आप इन दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, जो कि कॉलिंग या व्हाट्सएप के माध्यम से आप सूचना को साझा कर सकते हैं। आपकी जानकारी पूरी तरह से गुप्त रखी जाएगी। और भोजपुर पुलिस द्वारा एक सीसीटीवी फुटेज में जो लुटेरा है उसकी एक फ़ोटो भी प्रदर्शित की गई है। आप इस स्क्रीन पर भी देखे होंगे और अभी देख रहे हैं।